महाराष्ट्र में पिछले पाँच महीनों से किसानों को प्याज का उचित दाम नहीं मिल रहा। इसके गिरते रेट के चलते किसान परेशानी में हैं। प्याज उत्पादकों के आँसू रोके नहीं रुक रहे। पिछले साल किसानों को बारिश और बाढ़ ने तबाह किया था और इस साल मंडियों के सिस्टम ने। किसानों ने कई समस्याओं के बीच प्याज को लागत से भी कम रेट पर बेचना पड़ रहा है। प्याज उत्पादन की लागत प्रति किलो पंद्रह रुपए से अधिक आ रही है, जबकि उन्हें इसका मूल्य औसतन एक रुपए से लेकर आठ रुपए तक मिल रहा है। उत्पादन लागत भी न निकल पाने की वजह से किसानों को प्याज रुला रहा है। इस साल यह हाल है कि सिर्फ प्याज का रेट ही नहीं बल्कि और भी सब्जियों का यही हाल है। इस समय किसानों को बाजार का भाव नहीं मिल रहा। वहीं कुछ जिलों में किसानों को टमाटर को भी सस्ते कीमतों में बेचना पड़ रहा है। उनका कहना है कि ऐसा ही हाल रहा तो अब वो प्याज की खेती नहीं करेंगे। नासिक के रहने वाले किसानों का कहना है कि उन्होंने गर्मी वाले प्याज को स्टोर करके रखा था कि कुछ महीने बाद अच्छा दाम मिलेगा, तब बाजार में बेचेंगे, लेकिन बारिश की वजह से स्टोर किया हुआ प्याज सड़ रहा है, इसलिए किसान कम भाव से में ही प्याज बेचने को मजबूर है। हालाँकि अब कुछ जिलों में प्याज के दाम में थोड़ा सुधार है, लेकिन किसानों को अभी भी सही दाम मिलने का इंतजार है। किसानों की एक परेशानी हो तो उसकी बात की जाए, एक तो प्याज का सही भाव न मिलना और दूसरा अब स्टोर किया हुआ प्याज का सड़ जाना। इसमें हम लाखों का नुकसान होता देख रहे हैं। किसानों ने बताया है कि अधिक समय से स्टोर किए हुए प्याज पर कीड़ों का असर देखने को मिल रहा है, जिससे काफी नुकसान सहना पड़ रहा है। वहीं अगर बताएँ मंडी में रेट की बात, तो आज धुले की मंगलवेढा मंडी में उनतीस अगस्त तक प्याज के जो दाम है वो 270 क्विंटल आवक के साथ न्यूनतम दो सौ रुपये पर बिके, जबकि अधिकतम बारह सौ रुपये क्विंटल भाव देखने को मिला, यानी कि एवरेज दाम आठ सौ रुपये प्रति क्विंटल के आसपास रहा। वहीं जूनर मंडी में प्याज का न्यूनतम दाम दो सौ रुपये और अधिकतम औसत भाव सात सौ रुपये प्रति क्विंटल देखने को मिला। नासिक की लासलगांव मंडी में किसानों को प्याज का न्यूनतम भाव पाँच सौ रुपये प्रति क्विंटल देखने को मिल रहा है। औरंगाबाद मंडी में प्याज का न्यूनतम दाम तीन सौ रुपये प्रति क्विंटल, वहीं औसत रेट साढ़े सात सौ रुपये प्रति क्विंटल रहा, जबकि अधिकतम भाव बारह सौ रुपये प्रति क्विंटल देखने को मिला। जलगांव मंडी में प्याज का न्यूनतम दाम तीन सौ रुपये और वहीं औसत रेट एक हजार रुपये प्रति क्विंटल, तो अधिकतम दाम सात सौ रुपये प्रति क्विंटल देखने को मिल रहा है। Bureau report, market times TV.